नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र पाल स्वागत करता हूं आप सभी का D.S.P Coaching centre में। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम PERCENTAGE का पार्ट ट्वेल्व कंप्लीट करेंगे। टाइप नंबर टेन फेल पास पर आधारित प्रश्नों का सेक्शन सी, क्योंकि sd yadav books में फेल पास पर आधारित प्रश्न यानी टाइप नंबर टेन में हमें फेल पास पर आधारित प्रश्न दिए गए हैं, जिनको तीन भागों में विभाजित किया है, ए बी सी, जिनमें से हम ए बी कंप्लीट कर चुके हैं। इस वीडियो में हम सी वाला भाग कंप्लीट करेंगे। देखिए सॉल्यूशन 111 से 116 तक दिया गया है हमें सी सेक्शन में, तो इस वीडियो में केवल हम 111 से 116 तक ही कंप्लीट करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में आपका केवल विविध बचा हुआ है, उसमें 49 क्वेश्चन है, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करवा देंगे। और इससे पिछली वीडियो में हम पूरा सॉल्यूशन वन से कंप्लीट कर चुके हैं, तो वो आप हमारा यदि आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में playlist की लिंक है, आप जा करके देख लें। चलिए हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन आ गया हमारा, हाँ देखिए क्वेश्चन नंबर 111, राकेश ने एक परीक्षा में 273 अंक प्राप्त किए जो पास प्रतिशत से 5% अधिक थे। यदि लोकेश को 312 अंक मिले तो उसने पास अंक से कितने प्रतिशत अधिक अंक प्राप्त करके परीक्षा पास की होती। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में हम सबसे पहले क्या करेंगे, 5% अधिक थे तो 5% की हम फ्रैक्शन वैल्यू निकालेंगे, यानी 5% को हम भिन्न में बदलेंगे, जो हम पिछली वीडियो में करते थे। यानी पार्ट फर्स्ट में हमने सिखाया है आपको प्रतिशत में बदलना, सॉरी भिन्न में बदलना प्रतिशत को। तो देखिए 5% की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है वो होती है हमारी एक बटे बीस, इतना लिख लिया हमने। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे अधिक की बात हो रही कि 5% अधिक थे, अधिक थे तो हम क्या करते हैं, हर में अंश को जोड़ के लिखते हैं। तो कितना हो गया, 20 में एक जोड़ दिया, कितना हो गया हमारा 21, और बटे में 20 है तो हमने 20 लिख दिया, हो गया हमारा इक्कीस बटे बीस। अब देखिए 20 का 5% एक होता है यानी अधिक है, तो यहाँ पे देखिए 273 अंक प्राप्त किए जो <laughs> पास प्रतिशत से 5% अधिक है। जो नीचे की वैल्यू है ये है हमारी पास वाली, यानी इतने नंबर से वह पास होगा, ये हमारे पासिंग मार्क्स हैं। वह जो ऊपर की वैल्यू है हमारी 21, ये अधिक वाली है, क्योंकि हमने जोड़ा था ना पासिंग मार्क्स से 5% अधिक है, तो पास से 5% अधिक है, 5% का मतलब एक हुआ, तो हमने पास वाली में <laughs> एक को जोड़ दिया तो 21 हो गया हमारा। अब देखिए पास की वैल्यू हमारी 20 है और अधिक की वैल्यू कितनी है हमारी 21।
अब देखिए सॉल्यूशन को, यानी जो हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं उसको आप बिल्कुल ध्यान से समझना, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए पास की वैल्यू हमारी 20 निकल आई और अधिक हमारी, अधिक की वैल्यू हमारी 21 हो गई, यानी पास से वह 21 अधिक प्राप्त करता है। ठीक है, अब इसके बाद देखिए यदि लोकेश को 312 अंक मिले तो उसने पास अंक से कितने प्रतिशत अंक प्राप्त करके परीक्षा पास की होती। पहले आप यहाँ पर देखिए अधिक की वैल्यू यहाँ पे कितनी आई 21, लेकिन क्वेश्चन में क्या बोल रहा है देखिए राकेश ने एक परीक्षा में 273 अंक प्राप्त किए जो पास से 5 प्रतिशत अधिक थे, लेकिन हमारे अधिक कितने हैं 21, यानी 21 की वैल्यू हमें दी गई है। देखिए 21 की वैल्यू हमें दी गई है 273, तो यहाँ से हम एक की वैल्यू निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ से निकाल लेंगे हम एक की वैल्यू, यानी 273 बटे इक्कीस। अब देखिए इसको हम 3 से काटते हैं, तीन सात इक्कीस, तीन सौ इसको काटेंगे हम तीन हम सत्ताईस, तीन एकम तीन, सात से हम इसको काट देंगे इक्यानवे को, एक कटेगा हमारा ग्यारह बार, क्योंकि तेरह सत्ते इक्यानवे होता है हमारा। अब देखिए हमें एक की वैल्यू मिल गई तेरह, ये हमारी एक की वैल्यू निकल के आ गई तेरह। अब देखिए पासिंग मार्क्स कितने हो जाएंगे, तो हमारे पास की वैल्यू बीस है, तो हम पासिंग मार्क्स हमें निकाल रहे हैं तो हम तेरह का गुणा कर देंगे बीस में। देखिए जीरो तेरह दूनी छब्बीस दो सौ साठ, यानी जो पासिंग मार्क्स आ गए हमारे वो तो आ गए दो सौ साठ, ये हमारे पासिंग मार्क्स हैं। ठीक है, अब आगे देखिए यदि लोकेश को 312 अंक मिले तो उसने पास अंक से कितने प्रतिशत अधिक अंक प्राप्त करके परीक्षा पास की होती। देखिए लोकेश को कितने अंक मिले, लोकेश को 312 अंक मिले, लेकिन पासिंग मार्क्स कितने हैं 260, पासिंग मार्क्स है हमारे 260। देखिए पासिंग मार्क्स है हमारे 260, लोकेश ने प्राप्त किए 312, लेकिन पास कितने में हो रहा 260, तो कितने प्रतिशत, मतलब भाई कितने प्रतिशत <laughs> अधिक अंक प्राप्त करता है वो परीक्षा पास कर लेता है, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। देखिए लोकेश को मिले 312 और पास होता है 260 में, तो कितने प्रतिशत यानी कितने अंक अधिक प्राप्त किए पास से उसने, 312 में से हम 260 को घटा देंगे, बचेगा हमारा बावन। अब देखिए बावन अंक वह अधिक प्राप्त करता है पासिंग मार्क से, यानी 260 से बावन अधिक प्राप्त करता है। अब देखिए ये हमें प्रतिशत में बताना है, प्रतिशत में बताना है तो बावन अधिक प्राप्त करता है किससे, 260 से। तो 260 को हम बटे में लिख लेंगे क्योंकि पासिंग मार्क्स से बावन बावन उसके अधिक नंबर आते हैं, 52। और प्रतिशत के लिए हम कर देंगे 100 का गुणा। अब देखिए जीरो से जीरो काट देंगे हम, दो से इसको काटेंगे हम, दो पंचे दस, दो से इसको काटेंगे, एक कटेगा हमारा तेरह बार, तेरह से कट जाएगा ये हमारा तेरह चौक बावन। अब देखिए पाँच चौक बीस, बाय पासिंग मार्क से बीस प्रतिशत अधिक अंक लाता है और पास हो जाता है। ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर। देखिए ऑप्शन नंबर ए, ये हो जाएगा हमारा राइट आंसर। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, ना कोई कमेंट करते हैं, ना ही आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना। चलिए हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 112। देखिए क्वेश्चन हमारा आ चुका है। देखिए एक परीक्षा में 40, 50 तथा 60 छात्रों वाले तीन समूहों ने एक भाग लिया। यानी एक परीक्षा में तीन समूह हैं, एक पहले समूह में 40 छात्र हैं, दूसरे में 50, तीसरे में 60 हैं। उसमें उन उनकी उत्तीर्णता यानी उसमें पास हुए क्रमशः। देखिए जो 40 समूह वाला है <coughs> वो 100 प्रतिशत से पास हुआ और दूसरा है वो 90 से, तीसरा 80 से। तदनुसार उन सभी समूहों के कुल छात्रों की उत्तीर्णता प्रतिशत कितनी थी। चलिए हम सॉल्व करते हैं। देखिए तीन समूह हैं, पहले तो हम समूह लिख लेते हैं, चालीस, पचास और साठ का। ये हमारे तीन समूह हैं, चालीस, पचास, साठ। अब देखिए पहले वाले समूह यानी चालीस का सौ, चालीस में से सौ प्रतिशत पास हो रहे हैं, सौ प्रतिशत पास हो रहे हैं चालीस वाले समूह में से, और पचास वाले समूह में से नब्बे प्रतिशत पास हो रहे हैं। इसके बाद साठ वाले समूह में से अस्सी पास हो रहा है, यानी अस्सी प्रतिशत पास हो रहा है। इतना क्लियर हुआ। अब आगे देखिए चालीस का सौ परसेंट कितना हुआ हमारा, चालीस, यानी सौ परसेंट पास हुए तो चालीस के चालीस पास हुए। पचास का नब्बे परसेंट कितना हुआ, देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, पाँच नम पैंतालीस, यानी पचास का नब्बे परसेंट। देखिए हम आपको यहाँ निकाल के दिखा देते हैं, पचास का नब्बे परसेंट बटे में सौ आता है, दो जीरो से दो जीरो काट दो, नौ पना पैंतालीस आ गया हमारा। इसी प्रकार देखिए जीरो से जीरो काट दिया यानी साठ का अस्सी परसेंट, जीरो से जीरो काट दिया, आठ छः अड़तालीस, हमारा अड़तालीस आ गया। इतना क्लियर हुआ। ये आ गई हमारी पास की संख्या और ये है हमारे छात्रों की संख्या, यानी ग्रुप में जितने छात्र हैं, पहले में चालीस, दूसरे में पचास, तीसरे में साठ। टोटल छात्र कितने हो गए? यहाँ पे देखिए, टोटल छात्र कितने हो गए आपके? टोटल छात्र, टोटल छात्र, छात्रों को ऐड कर लीजिए साठ और चालीस सौ पचास, डेढ़ सौ। टोटल छात्र हैं डेढ़ सौ। इसके बाद देखिए और पास कितने हुए डेढ़ सौ में से? चालीस, पैंतालीस, अड़तालीस। कितना हुआ टोटल? इनको जोड़ेंगे, देखिए चालीस, पैंतालीस, हाँ देखिए चालीस, पैंतालीस, अड़तालीस, कितना हुआ आपका? एक सौ तैंतीस, एक सौ तैंतीस। यानी देखिए एक सौ तैंतीस आपके पास हुए डेढ़ सौ में से। लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? तो उन सभी समूहों के कुल छात्रों की उत्तीर्णता प्रतिशत कितना था, यानी कितने प्रतिशत पास हुए। अब इसको हमें प्रतिशत में बताना है कि कितने प्रतिशत पास हुए। एक सौ तैंतीस पास हुए, प्रतिशत में बदलना है तो हम एक सौ तैंतीस को ऊपर लिखेंगे, कितने में से? डेढ़ सौ में से, तो हम डेढ़ सौ को लिखेंगे नीचे और प्रतिशत के लिए कर देंगे सौ का गुणा। तो देखिए एक जीरो से एक जीरो हमने काट दिया, पाँच से इसको काटा, पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूनी दस। अब तीन से एक सौ तैंतीस हमारा कटेगा नहीं, एक सौ तैंतीस दूनी कितना होता है? देखिए गुणा कर लेंगे, दो तीन छः, दो तीन छः, दो एकम दो, यानी दो सौ छियासठ बटे तीन। अब देखिए ऑप्शन में जो हमें ऑप्शन दिए गए हैं, यानी आंसर हमारा मिश्र भिन्न में आ रहा है, यानी इसको अब हम मिश्र भिन्न में बना लेंगे। मिश्र भिन्न में आपको बनाना तो आता ही होगा, तो आपका आंसर हो जाएगा अट्ठासी सही दो बटे तीन, यानी अट्ठासी पूर्णांक दो बटे तीन, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह। देखिए एक परीक्षा में ए को बी की अपेक्षा, अपेक्षा का मतलब है कि बी से पच्चीस प्रतिशत अधिक अंक मिले, उसमें बी को सी की अपेक्षा, सी की अपेक्षा दस प्रतिशत कम अंक मिले और सी को डी की अपेक्षा पच्चीस प्रतिशत अधिक अंक मिले। तद अनुसार यदि डी को 500 में से 320 अंक मिले हो तो ए को कितने अंक मिले हैं? देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है, इसको हम फ्रैक्शन से बनाएंगे। देखिए चार लोग हैं तो हम चारों को पहले लिख लेते हैं। देखिए इसको हम साफ कर लें।
हाँ देखिए चार लोग हैं, हमने चारों को लिख लिया ए बी सी और डी। अब इसके बाद देखिए ए को बी की अपेक्षा 25% अधिक अंक मिले। देखिए 25% की फ्रैक्शन वैल्यू होती है हमारी एक बटे चार, अधिक अंक मिले, अधिक की बात हो रही तो हम इसको जोड़ के लिखेंगे तो हो जाएगा ये हमारा पाँच बटे चार। अब देखिए नीचे की वैल्यू होती है हमेशा से वाली, से वाली वैल्यू कौन सी इसमें बी की अपेक्षा, अपेक्षा का मतलब है कि से, कि बी से, तो बी की वैल्यू हो जाएगी नीचे वाली यानी चार, और ऊपर की वैल्यू हो जाएगी हमारी ए की। इतना क्लियर हुआ। अब देखिए बी की वैल्यू कितनी है हमारी चार, तो हमने चार लिख लिया। ए की वैल्यू कितनी है पाँच, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे पाँच। इतना हो गया। अब आगे देखिए उसमें बी को सी की अपेक्षा दस प्रतिशत कम अंक मिले, सी की अपेक्षा दस प्रतिशत कम अंक मिले। देखिए सी की अपेक्षा दस प्रतिशत की फ्रैक्शन वैल्यू होती है हमारी, यहाँ पे हम रफ करते जाएंगे अब एक बटे दस, कम अंक मिले तो हम दस में से घटाएंगे तो हो जाएगा हमारा नौ बटे दस। अब देखिए सी की अपेक्षा यानी सी से, तो नीचे वाली वैल्यू हमारी सी की हो जाएगी, ऊपर वाली वैल्यू हमारी बी की हो जाएगी। अब देखिए बी की वैल्यू कितनी हो गई हमारी नौ और सी की वैल्यू कितनी हो गई दस। इतना क्लियर हुआ। चलिए अब आगे देखिए सी को डी की अपेक्षा, देखिए सी को डी की अपेक्षा यानी डी से पच्चीस प्रतिशत अधिक अंक मिले, पच्चीस प्रतिशत की वैल्यू एक बटे चार, देखिए पच्चीस प्रतिशत की वैल्यू एक बटे चार, अधिक अंक मिले तो हम जोड़ देंगे तो हो जाएगी हमारी पाँच बटे चार। नीचे की वैल्यू हमारी सी वाली यानी अपेक्षा वाली कितनी डी की अपेक्षा, तो डी की वैल्यू हो जाएगी हमारी चार, डी की वैल्यू हो जाएगी चार और सी की वैल्यू हो जाएगी हमारी पाँच। देखिए अब यहाँ से बन जाएगा हमारा रेशियो। इतना क्लियर हुआ। देखिए जो ये खाली जगह दिख रही है यहाँ पे सी डी, इसको पहले हम भरेंगे। देखिए सी डी और सी के आगे कितना है चार, तो यहाँ पे भर देंगे हम चार, यहाँ पर भी भर देंगे हम चार। अब देखिए यहाँ पे खाली जगह है, खाली जगह के आगे क्या है नौ, तो यहाँ पे भर देंगे हम नौ। अब आगे देखिए ए और बी, यहाँ पे जो खाली जगह है इसके आगे क्या है पाँच, तो यहाँ पे भर देंगे हम पाँच और यहाँ पे भर देंगे हम पाँच। अब देखिए इनका बना लेंगे हम रेशियो, यानी इनका कर लेंगे अब हम गुणा। देखिए पचम पच्चीस, पच्चीस नम्मा दो सौ पच्चीस, यहाँ पे आ जाएगा हमारा दो सौ पच्चीस। अब देखिए हम सबका गुणा नहीं करेंगे क्योंकि हमें बी और सी की ज़रूरत नहीं है। देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा है, यदि बी और सी का हमें मान निकालना होता तो हम बी और सी का भी गुणा करते। डी, डी के 500 में से, डी के 500 में से 320 अंक मिले, यानी डी को 500 में से 320 अंक मिले तो ए के अंक हमें बताना है, यानी हमें डी और ए का रेशियो चाहिए, डी और ए का रेशियो चाहिए। तो देखिए ए का आ गया 225। अब इसके बाद देखिए डी का कितना आ रहा, यहाँ पर भर लेंगे हम 10, ये खाली जगह है, इसके आगे क्या है 10, ये छूट गया था। हाँ अब देखिए चार चौक सोलह और सोलह का गुणा दस में करेंगे आ जाएगा एक सौ साठ, ये आ गया हमारा एक सौ साठ। अब देखिए डी को कितने प्राप्त हुए एक सौ साठ, डी को प्राप्त हुए एक सौ साठ, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितने प्राप्त हुए पाँच सौ में से तीन सौ बीस अंक मिले, यानी एक सौ साठ की वैल्यू दी गई है हमें, एक सौ साठ की वैल्यू दी गई है तीन सौ बीस, तीन सौ बीस। तो यहाँ से हम एक की वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं, तीन सौ बीस बटे एक सौ साठ, जीरो से जीरो काट दो, सोलह दूनी बत्तीस, यानी एक की वैल्यू हमारी निकल के आ गई दो। अब क्वेश्चन में क्या पूछा कि ए, ए को कितने अंक मिले, यानी कि ए का मान क्या है। देखिए ए को कितने अंक मिले, तो ए का रेशियो कितना आया था हमारा दो सौ पच्चीस, ये ए का रेशियो आया था। अब दो सौ पच्चीस का गुणा हम दो में कर देंगे क्योंकि एक की वैल्यू हमारी दो आ गई, तो दो सौ पच्चीस की वैल्यू कितनी होगी, तो दो सौ पच्चीस गुणे दो, इसको हम करेंगे <laughs> तो ये आ जाएगा दो पंचे दस का जीरो, हासिल आई एक, दो दूनी चार, एक पाँच, दो दूनी चार, यानी चार सौ पचास, चार सौ पचास ये हो जाएगा हमारा right answer, option number B will be right answer of this question. चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह। देखिए बहुत सरल क्वेश्चन है ये, इस टाइप के क्वेश्चन देखिए हम पहले पढ़ चुके हैं। यदि आपने कॉन्सेप्ट ठीक से समझा होगा तो आपको आ जाएगा, गारंटी है ये मेरी। चलिए देखिए क्वेश्चन पढ़िए एक सौ चौदह। एक कॉलेज में चालीस छात्रों को ग्रुप ए दिया गया, यानी चालीस छात्रों को ग्रुप ए दे दिया गया, लेकिन शेष के पचहत्तर प्रतिशत को ग्रुप बी दिया गया और शेष बारह छात्रों को ग्रुप सी दिया गया। ग्रुपों के लिए आवेदन करने वाले छात्रों की संख्या कितनी है? देखिए हम टोटल छात्र मान लेते हैं सौ, यानी जो सौ हैं ये हमारे कुल छात्र हैं, कुल छात्र।
ठीक है, अभी देखिए सौ में से यानी कुल छात्रों में से ए वाले को एक को दिया गया, यानी चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत छात्रों को दिया गया ग्रुप ए, इनको मिला ग्रुप ए। जब चालीस को ग्रुप ए मिला तो दूसरे को कितना मिला होगा, समझना। देखिए कुल छात्र हैं हमारे सौ, जिनमें से चालीस प्रतिशत को ग्रुप ए मिला। इसके बाद शेष बचे हमारे कितने, साठ। तो शेष के पचहत्तर प्रतिशत को ग्रुप बी दिया गया। शेष के पचहत्तर प्रतिशत, जब शेष हमारा साठ आया तो साठ का पचहत्तर प्रतिशत कितना होता है हमारा, बटे सौ, जीरो से जीरो काट दिया, दो से काटा दो पंचे दस, दो से काटा दो तीन छः, पाँच से काटा पंद्रह पना पचहत्तर, पंद्रह तीन पैंतालीस। देखिए पैंतालीस छात्रों को ग्रुप बी दे दिया गया। अब टोटल देखिए, सॉरी देखिए टोटल छात्र थे हमारे सौ, जिसमें से चालीस को दे दिया ए और पैंतालीस को दे दिया बी। टोटल कितने हो गए हमारे पचासी, यानी पचासी छात्रों को ए और बी दिया गया। अब शेष कितने बचे हमारे पंद्रह, क्योंकि टोटल छात्र सौ थे, सौ में से हम पचासी को घटा लेंगे, बचेंगे हमारे पंद्रह। शेष के बचे पंद्रह, लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग शेष कितने बचे बारह, यानी हमें पंद्रह की वैल्यू दी गई है बारह। देखिए पंद्रह की वैल्यू दी गई है हमें बारह, तो यहाँ से हम एक की वैल्यू निकाल सकते हैं। बारह बटे पंद्रह, तीन से काटेंगे तीन चौक बारह, तीन पाँच पंद्रह, यानी एक की वैल्यू जब निकल के आई चार बटे पाँच। तो हमें चाहिए टोटल छात्रों की संख्या, यानी कुल छात्रों की संख्या। कुल छात्रों की संख्या मानी थी हमने सौ, जब एक की वैल्यू चार बटे पाँच आई तो सौ की वैल्यू क्या होगी, चार बटे पाँच में कर देंगे सौ का गोड़ा, पाँच से इसको काट देंगे, पाँच दूनी दस, जीरो एक कटेगा बीस बार, बीस चौक अस्सी। ये हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों हमारा राइट आंसर। देखिए option number D will be right answer of this question. चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह। देखिए बिल्कुल सेम क्वेश्चन है वैसा, चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। एक परीक्षा में जिसमें पूर्णांक पाँच सौ थे, ए को बी की अपेक्षा दस प्रतिशत कम अंक मिले, उसी उसी में बी को सी की अपेक्षा, थोड़ा क्वेश्चन नीचे करते हैं, हाँ देखिए, सी की अपेक्षा पच्चीस प्रतिशत अंक मिले और सी को डी की अपेक्षा बीस प्रतिशत कम अंक मिले। तद अनुसार यदि ए को 360 अंक मिले तो डी को पूर्णांक के कितने प्रतिशत अंक प्राप्त हुए थे। देखिए टोटल छात्र कितने हैं हमारे, ए बी सी डी चार, हम चारों को लिख लेंगे। देखिए ए बी सी और डी, टोटल छात्र हो गए हमारे चार। हाँ आप देखिए, जिनमें से ए को बी की अपेक्षा दस प्रतिशत कम मिले। देखिए दस प्रतिशत की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, इस टाइप का क्वेश्चन देखिए हम एक पिछली वीडियो में कर चुके हैं, सॉरी पिछले क्वेश्चन में हम पढ़ चुके हैं। बारह शायद आपका एक सौ बारह या तेरह ऐसा ही कुछ था, बिल्कुल वैसा ही इसको सॉल्व करना है। देखिए दस प्रतिशत की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे दस, कम की बात हुई तो घटा देंगे तो हो जाएगा नौ बटे दस। नीचे की वैल्यू सी वाली होती है यानी कि अपेक्षा वाली होती है बी की अपेक्षा, तो बी की वैल्यू हो जाएगी दस और हमारे उस ए की वैल्यू हो जाएगी कितनी, नौ। क्लियर। हाँ आगे देखिए, उसी में बी को सी की अपेक्षा 25 प्रतिशत अधिक अंक मिले। 25 की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे चार, अधिक मिलने की बात हो रही तो ये जुड़ जाएगा तो हो जाएगा पाँच बटे चार। नीचे की वैल्यू अपेक्षा वाली यानी सी वाली, सी की अपेक्षा तो सी की वैल्यू हो जाएगी चार और बी की वैल्यू हो जाएगी पाँच। इतना क्लियर हुआ। हाँ अब आगे देखिए, सी को डी की अपेक्षा 20 प्रतिशत कम मिले। 20 प्रतिशत की फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे पाँच, कम की बात हुई तो हो जाएगा चार बटे पाँच। देखिए नीचे की वैल्यू हमारी सी वाली यानी अपेक्षा वाली है डी की अपेक्षा, तो डी की वैल्यू हो जाएगी, देखिए यहाँ पे आपकी डी की वैल्यू हो जाएगी पाँच। देखिए डी की वैल्यू हो गई पाँच, सी की डी की अपेक्षा यानी डी की वैल्यू पाँच और सी की वैल्यू हो जाएगी आपकी चार। अब देखिए अब इसको हम वैसे ही सॉल्व करेंगे, पहले इसको हम भरेंगे। देखिए सी डी और सी के आगे कितना है दस, तो यहाँ पे हम दस भर देंगे। क्या भर गया है, दस, तो हमने दोनों में दस दस भर दिया। यहाँ पे देखिए खाली जगह के आगे कितना है चार, तो यहाँ पे भर देंगे हम चार। यहाँ पर देखिए खाली जगह के आगे कितना है पाँच, यहाँ पे भर दिया हमने पाँच। अब देखिए यहाँ पे खाली जगह के आगे कितना है चार, तो चार चार। अब देखिए इनका बना लेंगे हम रेशियो, यानी कर लेंगे हम गुणा। अब देखिए हमें ए को तीन सौ साठ अंक मिले तो डी के, डी को पूर्णांक के कितने प्रतिशत अंक प्राप्त हुए थे, तो हमें ए और डी की ज़रूरत है। तो देखिए पाँच चौक बीस, बीस नाम एक सौ अस्सी, ए आ गया हमारा एक सौ अस्सी ए का रेशियो। इसके बाद बी का रेशियो कितना आया हमारा पाँच चौक बीस सौ दस यानी दो सौ। डी को कितने मिले दो सौ, ए को कितने मिले एक सौ अस्सी। लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ए को मिले तीन सौ साठ, यानी एक सौ अस्सी की वैल्यू हमें दी गई है तीन सौ साठ। एक सौ अस्सी की वैल्यू दी गई है तीन सौ साठ, तो यहाँ से हम एक की वैल्यू निकाल लेंगे तीन सौ साठ बटे एक सौ अस्सी, जीरो से जीरो काट दिया, अठारह दूनी छत्तीस, एक का रेस, एक की वैल्यू निकल आई हमारी दो। अब क्वेश्चन में पूछा है डी को पूर्णांक के कितने प्रतिशत अंक प्राप्त हुए, डी को कितने प्राप्त हुए। देखिए डी को प्राप्त हुए दो सौ, लेकिन एक की वैल्यू जब निकल आई हमारी दो, तो दो सौ की वैल्यू हम निकाल लेंगे, यानी दो सौ में कर देंगे हम, दो सौ में कर देंगे हम दो का गुणा, तो ये हो जाएगा हमारा चार सौ। लेकिन इसके बाद इसको हमें प्रतिशत में निकालना है, यानी कि पूर्णांक के, पूर्णांक के कितने प्रतिशत अंक प्राप्त हुए। पूर्णांक हमारा कितने का था, पूर्णांक था पाँच सौ का, तो चार सौ बटे रख लेंगे हम पाँच सौ, प्रतिशत के लिए सौ का कर देंगे गुणा, सौ से ये कट जाएगा पाँच बार, सौ पना पाँच सौ, पाँच से कट जाएगा ये अस्सी बार, ये हो जाएगा हमारा right answer. Option number B will be right answer of this question. चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह। देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन है पार्ट सी का। क्वेश्चन थोड़ा नीचे लगाना पड़ता है। हाँ देखिए एक सौ सोलह, किसी परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों में से पच्चीस प्रतिशत योग्यता प्राप्त नहीं कर सके और योग्यता प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों की कुल संख्या केवल चार सौ पचास थी, तो परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों की संख्या कितनी थी। देखिए हम मान लेते हैं परीक्षा में सौ उम्मीदवार हमारे बैठते हैं, जिनमें से पच्चीस प्रतिशत ने प्राप्त की, तो कितनों ने प्राप्त नहीं की, पचहत्तर ने प्राप्त नहीं की, जो हमारे शेष के बचे। अब आगे देखिए बैठने वाले उम्मीदवारों की कुल संख्या चार सौ पचास है और योग्यता प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों की कुल संख्या चार सौ पचास है।
लेकिन हमारे अकॉर्डिंग कितनी है? पचहत्तर है जिन्होंने प्राप्त नहीं की। देखिए क्या बोला यहाँ पे, किसी परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों में से 25 प्रतिशत योग्यता प्राप्त नहीं कर सके, यानी 25 प्रतिशत तो प्राप्त नहीं कर चुके, 75 प्रतिशत ने प्राप्त की। लेकिन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितनों ने की? 450 ने, यानी 75 की वैल्यू दी गई है हमें 450। यहाँ से निकाल लेंगे हम एक की वैल्यू, यहाँ से निकालेंगे देखिए हम एक की वैल्यू 450 बटे पचहत्तर। अब देखिए इसको हम काटेंगे पंद्रह से पंद्रह पना पचहत्तर, पंद्रह ती पैंतालीस, तीस बार पाँच से काटेगा पाँच छः का तीस। एक की वैल्यू निकल आई हमारी छः। अब चाहिए हमें क्या? परीक्षा में बैठने वाले उम्मीदवारों की संख्या। टोटल उम्मीदवार कितने माने थे हमने? सौ, तो सौ में कर देंगे हम छः का गुणा, सौ गुणे छः हो जाएगा छः सौ। ये हो जाएगा हमारा right answer, option number B. बोलो सत्यनारायण भगवान की जय। देखिए सी वाला अध्याय भी हमारा समाप्त हो चुका है। इसके बाद अगली वीडियो में अब केवल हमारा प्रतिशत चैप्टर का विविध बचा हुआ है, वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में करवा देंगे। अगर देखिए आपको वीडियो अच्छी लगी हो, यानी सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए हो, तो आप वीडियो को लाइक एक ज़रूर कर देना और कमेंट भी करना। आप लोग कमेंट भी नहीं करते, कुछ पूछते ही नहीं। और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.